पिछले वीडियो में हमने देखा था कि वीर को सिल्वर नाइट में की डेविल सोल प्राप्त हुई थी। वीर उस डेविल सोल को पाने के बाद में सोच रहा होता है कि अगर इसे मैं ब्लैक क्रिस्टल खिला देता हूँ तो यह पागलपन की स्टेज में कन्वर्ट हो जाएगा। इसके बाद में वीर स्टार व्हील शेल्टर में आ जाता है, जहाँ पर वीर संजय कपाड़िया से मिलता है और संजय कपाड़िया वीर से मदद माँगता है शेल्टर को अपने कब्जे में लेने के लिए।
रॉयल इस
इसके बाद में हम सीन शिफ्ट होता है और हम देखते हैं जहाँ पर संजय कपाड़िया और उसके साथ ही उस रॉयल शेल्टर के ऊपर अटैक करने के लिए आए हुए थे। और ये सारा सीन दो दिन बाद का होता है, जहाँ पर वीर उन सभी एलियंस को देखता है जो उस शेल्टर में थे। वह लगभग सत्रह अठारह सीक्रेट रैंक के एलियंस को देखता है और सोचता है कि यार इनके पास तो बहुत ज़्यादा सीक्रेट रैंक के एलियन हैं। वीर देखता है क्या यहाँ पर इस शेल्टर के ऊपर अटैक करने के लिए तीन बड़े बड़े ग्रुप आए हुए थे और लेकिन वो सभी भी उस शेल्टर को इतनी आसानी से हैंडल नहीं कर पा रहे होते हैं। वीर सोचता है कि अगर मैं अकेला आता तो मुझे नहीं लगता कि इसे अकेले ही हैंडल कर पाता। जब वीर ये सब कुछ सोच रहा होता है तभी वहाँ पर हम रॉयल स्पिरिट को देखते हैं जो शेल्टर से बाहर आई हुई। जब वीर ये सब कुछ देख रहा होता है तभी ब्लैक गॉड की टीम मेट वाले एक बंदे को चोट लग जाती है और घायल हो जाता है।
थी।
तभी ब्लैक गॉड अपने मेडिकल टीम वाले बंदे को कहता है कि जाओ और उसे सिक्योर करो, बचाओ उसे। वीर ब्लैक गॉड को देखता हुआ कहता है, यार यह ब्लैक गॉड तो बहुत ही ज़्यादा कुशल निकला, इसके पास इतनी अच्छी कौशल कैसे हो सकते हैं।
यह
खैर जो कुछ भी हो, दुश्मन तो दुश्मन ही होता है। और और जो वो ह्यूमन थे वो सभी बहुत से एलियन को मार रहे होते हैं, म्यूटेंट एलियन। वीर देखता है कि वह जो रॉयल स्पिरिट थी वो इतने इंपॉर्टेंट मोमेंट पर वह फिर से शेल्टर के अंदर जाने लगती है।
को। जैसे
जैसे ही वह रॉयल स्पिरिट उस शेल्टर के अंदर जाती है तो जो वीर होता है वह महसूस करता है कि यहाँ पर धरती काँप रही है और भूकंप आने लगा है। तभी हम देखते हैं जहाँ पर जो ज़मीन होती है वहाँ पर बहुत बड़ी बड़ी दरारें आती हैं और इधर जो ह्यूमन थे वह सोचने लगते हैं कि यार ये क्या चल रहा है। जो ब्लैक गॉड था उसकी टीम के बंदे पीछे देखते हैं और कहते हैं कि यार पीछे क्या है, ये क्या हो रहा है। तो ब्लैक गॉड भी पीछे देखने लगता है। जब ब्लैक गॉड पीछे देखता है तो हम छोटे छोटे कीड़ों को देखते हैं जहाँ उन सभी ह्यूमंस को खा रहा होता है और उन्हें मार रहे होते हैं। तो ये सभी कीड़े उस उस दरार की वजह से आए हुए थे जब वह शेल्टर के अंदर वह रॉयल स्पिरिट गई थी। जब ब्लैक गॉड ये सब कुछ देखता है तो गुस्से में आ जाता है और उन सभी कीड़ों को मारता हुआ कहता है कि यहाँ से तितर बितर हो जाओ। वीर भी उन चांदी के कीड़ों को देखकर थोड़ा सा घबरा जाता है और कहता है कि वैसे तो इन चांदी के कीड़ों की ताकत ज़्यादा नहीं होती है, लेकिन यह जो कीड़े होते हैं यह संख्या में बहुत अधिक होते हैं, इसी कारण यह बहुत ज़्यादा डरावना है। वीर इतना सोचने के बाद में वह निर्णय लेता है कि मुझे अब इस शेल्टर के अंदर जाना चाहिए और स्पीड स्टोन को उठाना चाहिए और इसके बाद में शेल्टर की तरफ दौड़ने लगता है। इसके बाद में जो वीर होता है उस शेल्टर के पास पहुंचने के लिए उन सभी कीड़ों के पास से गुजरता है। वीर उन सभी कीड़ों को देखता हुआ कहता है कि यार ये कीड़े कितने बुरे लग रहे हैं इनको इतने पास से देखने के बाद। वीर सोचता है कि मुझे इन कीड़ों के बीच में से निकलना होगा, अगर मुझे ब्लैक गॉड ने देख लिया तो मैं इन कीड़ों के बीच से होकर गुजर जाऊंगा और ब्लैक गॉड के आदमी अगर यहाँ वापस आते हैं तो मुझे पहचान भी नहीं पाएंगे। वीर उन सभी कीड़ों के अंदर से होकर गुजरता है और इस रॉयल शेल्टर के अंदर आ जाता है और वह आसपास देखता है तो उसे पता चलता है कि अच्छा है कि यहाँ पर कोई कीड़े तो नहीं है, मैंने सोचा कि यहाँ पर भी होगा। इस तरीके से वीर सोचता है। तभी वीर के पास हम बहुत सारे एलियंस को देखते हैं जो वीर को बहुत ही बुरी तरीके से घूर रहे होते हैं। जब वो सारे एलियंस वीर को देखते हैं तो वीर की तरफ दौड़ पड़ते हैं और वीर देखता है कि जो वो रॉयल स्पिरिट थी उसने उन उन सभी को वीर के ऊपर अटैक करने के लिए भेज दिया गया था। वीर देखता है और इसके बाद में वह अपने डेविल सोल जो फंक थे उन्हें बुला लेता है और उन सभी एलियंस के ऊपर अटैक करने के लिए जाता है और एलियन को मारते हुए कहता है कि आपको लगता है कि ये सभी एलियंस मुझे मार सकते हैं और रोक सकते हैं। जब वीर उन सभी एलियंस को बहुत ही आसानी से मार देता है तो वो रॉयल स्पिरिट है वो थोड़ी सी चौंक जाती है और वह वीर की तरफ देखती हुई कहते हैं आखिरकार ये इसने कैसे किया। तभी वीर ऊपर से चिल्लाता हुआ कहता है शायद लगता है आप मुझे भूल गए हैं, लेकिन हमारा परिचय बहुत ही पुराना है, मैं थोड़ी देर बाद में आपसे नमस्ते करता हूँ आकर।
वीर उस रॉयल स्पिरिट को देखते हैं जो वीर के ऊपर एक एलियन से वीर के ऊपर अटैक कराने के लिए एक एलियन को भेजती है। तो वीर उस रॉयल स्पिरिट से कहते हैं कि ये कौन सा तरीका है अपने दोस्त के साथ नमस्ते करने का, यार यह एलियन तो बिल्कुल ही बेकार है, किस तरीके की रॉयल स्पिरिट है, लालत है तुम पर। इस तरीके से वीर चिल्लाता हुआ कहता है।
जब वह दो सींगों वाला जो बैल था वह वीर के ऊपर अटैक करने के लिए आता है तो वीर उसे बचाता है। तो यह देखकर वह रॉयल स्पिरिट वीर की तरफ बहुत ही ध्यान से देखने लगती है। जब वीर उस शेल्टर की तरफ देखता है तो उसे वहाँ पर एक बहुत बड़ा सांप नजर आता है और वीर उसे देखकर कहता है यार ये सांप वही तो है जब स्टार वेल शेल्टर के ऊपर यह स्पिरिट हमला करने के लिए आई हुई थी। इस शेल्टर के अंदर बहुत सारे सीक्रेट रैंक के एलियंस थे। यह सोचकर वीर सोचता है कि मैं ज़्यादा देरी नहीं कर सकता हूँ और अटैक करना चाहिए। इसके बाद में वीर उन सीक्रेट रैंक के एलियंसों को फॉर्मेशन के रूप में तैयार करता है, उनके ऊपर अटैक करने के लिए जाता है। जब वह उनके ऊपर अटैक करने के लिए जाता है तो वह उन उनमें से किंग एलियंस के ऊपर अटैक कर देता है और कहता है कि यार अब मैं तुम्हें ख़त्म कर दूंगा। वीर कहता है ये सीक्रेट रैंक के जितने भी एलियन होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा क्रूर होते हैं और यह बहुत खतरनाक होते हैं, लेकिन मैं इन्हें ख़त्म कर दूंगा। इसके बाद में वीर उन सभी एलियंस के साथ बहुत ही खतरनाक फाइट करने लगता है। इसी के साथ ये एपिसोड ख़त्म होता है। ठीक है दोस्तों, तो इसी के साथ करते हैं हम supergodgene के इस नए एपिसोड की स्टार्टिंग। जैसा कि इस एपिसोड में हम देखते हैं जो वीर होता है उन सभी एलियन को अपना पीछा करता हुआ देखता है तो उन सभी एलियनों से वीर चिल्लाता हुआ कहता है तुम मुझे कभी भी नहीं पकड़ सकते हो। जब वीर उस शेल्टर की लॉबी के अंदर जाकर खड़ा होता है तो वो देखता है कि यहाँ पर दो बड़े बड़े सांप है। वो सोचता है कि पहले तो मैं एक सांप से लड़ने में बहुत ही ज़्यादा परेशान हो रहा था, लेकिन अब मुझे दो सांपों से लड़ना होगा, यह बहुत ही तनावपूर्ण कार्य है। इधर जब वीर ये सब कुछ सोच रहा होता है तभी वो दोनों सांप वीर के ऊपर अटैक कर देते हैं। वीर उन दोनों सांपों को अपने ऊपर अटैक करता हुआ देखता है, फिर वह पीछे हटने के लिए पीछे मुड़ता है तो वह देखता है कि बहुत सारे एलियन वीर के पीछे इकट्ठा हो गए हैं। वीर पीछे देखने के बाद में अपना सोच विचार करना बंद कर देता है और उस बड़े वाले एलियन वाले सांप से कहता है तुम मेरे साथ खेलना चाहते हो तो ठीक है, मैं तुम्हें अपने साथ खिलवाड़ नहीं करने दूंगा। इतना कहने के बाद में वह जो वीर होता है वह उस एलियन के मुंह की तरफ कूद जाता है और वह उस जो सांप था उसके मुंह के अंदर चला जाता है और वह जो सांप था वह वीर को निगल लेता है। अब जो वीर होता है वह उस सांप के मुँह के अंदर होता है और उसे अंदर से बहुत ही बुरी तरीके से पंचिंग कर रहा होता है। साथ ही वह नेवले वाले डेविल सोल के जो पंजे थे उससे मार रहा होता है और उसके अंदर जहर फैला हो रहा होता है।
उस
इसके बाद में वीर उसके खोल को फोड़ देता है और अंदर से बाहर कूद जाता है। और सांप के अंदर से निकलने के बाद में वीर सीधा ही वह स्टोन जहाँ पर रखा हुआ था उस रूम के अंदर कूद जाता है और पीछे से बहुत सारे एलियन आवाज़ लगाते हुए गर्जना करते हुए रहता है।
है।
जहाँ पर स्पिरिट स्टोन रखा हुआ था उस रूम के अंदर जाने के बाद में वीर मनी मन में सोचता है कि मुझे उम्मीद नहीं थी कि मैं इतनी जल्दी यहाँ पर आ जाऊँगा।
हैं।
तभी वह बड़ी सी मूर्ति के माथे के ऊपर एक स्पिरिट स्टोन लगा हुआ देखता है कि क्या वह वहाँ पर है, इस तरीके से बात करता है। जब वीर वहाँ पर पहुँचता है तो वहाँ पर बड़ी सी मूर्ति के पास से वह रॉयल स्पिरिट आ जाती है।
है।
वीर रॉयल स्पिरिट को देखने के बाद में थोड़ा सा अलर्ट हो जाता है और सोचता है कि मुझे बाहर के जानवरों से निपटने में इतनी ज़्यादा मुश्किल नहीं हुई, लेकिन मुझे लगता है कि रॉयल स्पिरिट से निपटना मुझे थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है। खैर कोई बात नहीं है, मुझे स्पिरिट स्टोन तो लेना ही होगा। इतना सोचने के बाद में वह उस स्पिरिट रॉयल स्पिरिट के ऊपर अटैक करने के लिए चला जाता है। जैसे वह रॉयल स्पिरिट वीर को अपने ऊपर अटैक करता हुआ देखती है तो वह भी खुश होती हुई उससे कहती है कि चलो लड़ते हैं, और वह वीर के ऊपर अटैक कर देती है।
है।
जैसे वह रॉयल स्पिरिट वीर के ऊपर अटैक करती है तो वीर उसकी तलवार को नहीं देख पाता है, तो वीर मनी मन में सोचता है यार इसकी तलवार तो बहुत ही ज़्यादा तेज है। वीर उस रॉयल स्पिरिट के जो अटैक था उससे बच गया था और मनी मन में सोच रहा था अगर मैं पीछे नहीं हटता तो मुझे नहीं लगता कि मेरी गर्दन मेरे सिर पर होती, मतलब धड़ पर होती। इसके बाद में जो वीर होता है वह उस रॉयल स्पिरिट के साथ अच्छा खासा मुकाबला देने लगता है, लेकिन जो वो रॉयल स्पिरिट होती है वह वीर के ऊपर अपनी तेजी का यूज करती है और उसे लगातार डैमेज करती रहती है। वीर सोचता है कि यार इसकी तलवार इतनी तेज कैसे हो सकती है, कैसे कब उसने कैसे किया। वीर यह भी सोचता है कि यह मुझे लगता है कि ब्लैक गॉड की तलवार से थोड़ी सी ज़्यादा तेज है। इधर जो वो रॉयल स्पिरिट होती है वो वीर के ऊपर लगातार अटैक करती रहती है और वीर उन सभी अटैकों को लगातार डिफेंड करता रहता है, लेकिन उसे फिर भी बहुत ही अधिक परेशानी हो रही होती है। और वह जो रॉयल स्पिरिट होती है वीर के वो वीर को मारने के लिए पूरी प्रैक्टिस करती है, मतलब पूरी तरीके से अटैक करने के लिए रेडी हो जाती है। वीर उस रॉयल स्पिरिट से लड़ता हुआ सोचता है कि यार मैं इसे इतना मजबूत नहीं समझ रहा था, लेकिन वह इतनी मजबूत निकलती है। साथ ही इसने तो मेरे गोल्डन जो कवच था उसे भी डैमेज कर दिया है। वीर रॉयल स्पिरिट से लड़ता हुआ सोचता है कि मैं इसे इस तरीके से नहीं हरा सकता हूँ, इसके लिए मुझे कुछ अलग करना होगा। और क्रेजी शील्ड जो स्पिरिट थी उसे बुला लेता है और उससे अपनी शील्ड के रूप में आगे रख देता है और उसे कहता है कि यह सब कुछ तुम पर है क्रेजी शील्ड। इधर जो रॉयल स्पिरिट थे वह क्रेजी शील्ड के ऊपर अटैक करती हैं तो वह सारा अटैक वहीं पर अब्जॉर्ब हो जाता है। यह देखकर वह जो जो स्पिरिट थी वह हैरान हो जाती है और उसे थोड़ा सा अविश्वास होता है। इसके बाद में वह रॉयल स्पिरिट उस क्रेजी शील्ड वाले स्पिरिट के ऊपर अपनी तलवार से अटैक कर देती है और उसके बीच में से एक स्लैश होकर गुजर जाता है। वीर यह सब कुछ ऊपर से देखता है जो उस मूर्ति के ऊपर चढ़ रहा होता है और उसने उस क्रेजी शील्ड वाले स्पिरिट को एक ही स्लैश में काट दिया है और दो भागों में तोड़ दिया है। वीर अपनी क्रेजी शील्ड वाली स्पिरिट को दो भागों में देखकर बहुत ही ज़्यादा अफसोस जनक जताता है और कहता है, इस तरीके से काम नहीं चलेगा, मुझे इसे जल्दी से जल्दी काम को ख़त्म करना होगा, वरना मैं बहुत कुछ खो दूँगा। और वह फिर से जल्दी जल्दी उस मूर्ति के ऊपर चढ़ने लगता है जहाँ पर वह स्टोन रखा हुआ था। वह वीर जो होता है वह अपनी पावर का यूज़ करता है। साथ ही वीर को उसके ऊपर चढ़ता हुआ यानी मूर्ति के ऊपर चढ़ता हुआ देखकर वह जो रॉयल स्पिरिट होती है वह भी वीर का पीछा करती है। वीर रॉयल स्पिरिट को अपना पीछा करता हुआ देखकर अपनी सी ऑफ़ सोल के अंदर से रेतीले कीड़े को बाहर निकालता है और रॉयल स्पिरिट के ऊपर अटैक करने के लिए भेजता है। रॉयल स्पिरिट वीर के उस कीड़े को देखती है और उसके ऊपर अटैक कर देती है। उस रॉयल स्पिरिट के सामने जैसे वो रेतीला कीड़ा आता है वह उसके ऊपर स्लैश कर देती है। वीर के उस स्लैश के कारण बहुत ज़्यादा परेशानी आई हुई थी और वीर उस स्पिरिट स्टोन को पकड़ने वाला था है और वो थोड़ा सा खुश भी हो जाता है, आखिरकार मैं यहाँ तक पहुँच ही गया हूँ। और वीर उस स्पिरिट स्टोन के ऊपर हाथ रखने ही वाला था है। इतने में यह एपिसोड खत्म होता है। तो करते हैं इस एपिसोड की एंडिंग।